दोस्तों, पेट में गैस बनना एक आम समस्या है। छोटी उम्र से लेकर युवाओं और बुजुर्गों तक हर उम्र के व्यक्ति को कभी न कभी इस समस्या का सामना करना ही पड़ता है। ज़्यादातर लोग दिन में पाँच से पंद्रह बार गैस पास करते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको और लोगों की तुलना में इससे ज़्यादा गैस बनती है तो इसके पीछे कुछ खास वजह हो सकती है। इसकी वजह से आपको दर्द या अन्य दिक्कतें हो सकती हैं। पेट में गैस होने पर आमतौर पर कुछ इस तरह से लक्षण दिखाई देते हैं। भूख न लगना, बदबूदार साँसें आना और पेट में सूजन रहना, उल्टी, बदहजमी, दस्त होना, पेट फूलना, पूरे दिन आलस जैसे महसूस होता है। दोस्तों, पेट में गैस होने पर जब इस तरह से लक्षण दिखाई देते हैं तो आपको शर्मिंदा होना पड़ता है। ऐसे में आप ज़रूर चाहेंगे कि आप जल्द से जल्द इस समस्या से निजात पा लें। तो आइए जानते हैं पेट में गैस की समस्या से छुटकारा पाने का सबसे आसान और असरदार उपाय। ऐसे कौन से कारण होते हैं जिसकी वजह से पेट में गैस बनती है, चलिए इन्हें जान लेते हैं। अत्यधिक भोजन करना, ज़्यादा देर तक भूखे रहना, तीखा या चटपटा भोजन करना, ऐसा भोजन करना जो पाचन में कठिन हो, ठीक तरीके से चबाकर न खाना, ज़्यादा चिंता करना, शराब पीना, कुछ बीमारियों व दवाओं के सेवन के कारण भी पेट में गैस बन सकती है। आखिर हमारे पेट में गैस आती कहाँ से है? आपको भी ये सवाल ज़रूर सताता होगा। तो चलिए इसका उत्तर जानने की कोशिश करते हैं। आप जो भी गैस पास करते हैं वह किसी न किसी तरह आपकी आंतों में पहुंचती है। यह तब हो सकता है जब आप मुंह से हवा को अंदर लेते हैं। आपकी आंतों में कुछ गैस बैक्टीरिया और वहाँ रहने वाले अन्य रोगाणुओं से बनती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा गैस बनती है तो इसका एक कारण ये हो सकता है कि आप बहुत अधिक हवा अंदर ले जा रहे हैं। इसमें से कुछ हवा डकार के रूप में तो कुछ हवा गैस के ज़रिए बाहर निकलती है। दोस्तों, आप यकीन नहीं मानेंगे, कुछ ख़राब आदतों की वजह से भी हमारे मुंह में बहुत ज़्यादा हवा अंदर चली जाती है, जैसे कि च्युइंगम या कोई कैंडी चबाते समय आप हवा को ज़्यादा निगलते हैं। जल्दी जल्दी खाने या फिर स्ट्रॉ से पीने की आदत भी पेट में गैस बनाती है। अगर आपको पेन या फिर कोई भी चीज़ चबाने की आदत है तो इसका मतलब है कि आप अपने पेट में अतिरिक्त हवा ले रहे हैं जो गैस के रूप में निकलती है। कार्बोनेटेड ड्रिंक जैसे बियर, सोडा या कोई भी बुलबुले वाले ड्रिंक पेट में गैस बनाने का काम करते हैं। अगर आपको कार्बोनेटेड ड्रिंक पसंद है और आपको अक्सर गैस की समस्या रहती है तो इसके बजाय कोई सादी ड्रिंक पीकर देखें, आपको फ़र्क ज़रूर महसूस होगा। आपको बार-बार गैस बनने की असली वजह समझ में आ जाएगी।
कभी-कभी कोई खाना ठीक से नहीं पच पाता है, इसकी वजह से भी गैस बन जाती है। जैसे कि किसी किसी को डेयरी या ग्लूटेन प्रोडक्ट सूट नहीं करता है और इससे गैस बन जाती है। कब्ज़ या धीमा पाचन भी गैस की समस्या को उत्पन्न कर सकता है। अगर आपको कब्ज़ है और खाना आपकी आंत में धीरे-धीरे जा रहा है तो इससे पेट में गैस बनने का ज़्यादा मौका मिल जाता है। जब खाना देर तक पेट में रहता है तो रोगाणु ज़्यादा समय तक सक्रिय रहते हैं और पेट में गैस बनाते रहते हैं। बढ़ती उम्र के साथ आपका पाचन धीमा हो जाता है, जिससे अधिक गैस बन सकती है। दोस्तों, कुछ मेडिकल कंडीशन भी पेट में गैस बनने के लिए जिम्मेदार होती है, जैसे कि diverticulitis, ulcerative colitis, Crohn's disease, irritable bowel syndrome, diabetes, thyroid dysfunction या फिर इंटेस्टाइनल ब्लॉकेज की वजह से भी गैसेस की समस्या हो सकती है। चलिए दोस्तों, गैसहर चूर्ण बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ ये छोटी हरड़ ले ली है। हमें यहाँ 10 ग्राम छोटी हरड़ ले लेना है। पेट में जमा गैस, अपच, खट्टी डकार, एसिडिटी, कब्ज़, पेट का ठीक से साफ ना होना, पेट में जमी हुई गंदगी को निकालने के लिए हरड़ बहुत अच्छी होती है। हमने 10 ग्राम काला नमक ले लिया है। काला नमक हमारे पाचन को बहुत अच्छा रखता है और पेट साफ होने में तथा गैस को कम करने में बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। हमने 10 ग्राम मीठा सोडा ले लिया है, 10 ग्राम हींग ले लिया है। हींग भी हमारे पाचन के लिए बहुत अच्छा होता है तथा गैसेस में विशेष लाभ दिलाता है। 5 ग्राम नींबू सत ले लिया है, इसे नींबू के फूल भी कहते हैं। 10 ग्राम अजवाइन ली है। अजवाइन के बारे में तो जितना बताए उतना कम ही है। ये हमारे पेट को साफ़ करने में तथा गैसेस अपच में आराम दिलाने में बहुत ही असरदार होता है। 10 ग्राम जीरा ले लिया है। जीरा भी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है और हमारे पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। दोस्तों, यहाँ हमने ये जो चीज़ ली है, आपको लग रहा होगा कि ये कपूर है, लेकिन दोस्तों ये कपूर नहीं है, ये है नवसादर। मैं आपको दिखाती हूँ, ये नवसादर इस तरह से आता है। हमें केवल 2 ग्राम नवसादर लेना है। बाकी सारी चीज़ें हमने 10 ग्राम ली है। नींबू के फूल 5 ग्राम लिए हैं और ये नवसादर 2 ग्राम लिया है। इसको ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है। गैस पर एक तवा रख दिया है। इस पे अभी हम ये जो छोटी हरड़ है इसे डाल देंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इसे धीरे-धीरे अच्छे से सेक लेंगे। आप देखेंगे कुछ ही मिनटों में ये हरड़ फूल कर बड़ी हो जाएगी, यानी कि साइज़ में डबल हो जाएगी। 2 से 3 मिनट भूनने के बाद हरड़ अच्छे से सिक चुकी है, साइज़ में डबल हो चुकी है। अभी हमें इसे और नहीं भूनना है वरना ये जल सकती है। इसे अभी हम एक बाउल में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। इसी तवे पर अभी हम अजवाइन और ज़ीरा डालेंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे।
ताकि जब हम इस गैसहर चूर्ण को स्टोर करें तो ये चूर्ण ख़राब ना हो। दो मिनट भूनने के बाद ज़ीरा और अजवाइन अच्छे से भून चुके हैं। बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इसे भी सेम कटोरी में निकाल लेंगे और पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अभी ये सारी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो चुकी हैं। आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है, जब ये चीज़ें अच्छे से ठंडी हो जाए तभी आपको नेक्स्ट प्रोसेस करना है। अब हम इन्हें मिक्सर के जार में डालेंगे। इसके साथ काला नमक डालेंगे, मीठा सोडा डालेंगे, हींग डालेंगे, नींबू के फूल यानी कि नींबू सत डालेंगे, नौसादर डालेंगे। इसका ढक्कन लगा देंगे और हमें इसका एक फ़ाइन पाउडर बनाना है। देखिए हमने इसे अच्छे से पीस लिया है, एकदम फाइन पाउडर बनकर तैयार हो गया है। आप चाहे तो इसे छान सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही फाइन पीसा है, इसलिए मैं इसे नहीं छान रही हूँ। अभी हमारा गैसहर चूर्ण बनकर तैयार है। इसे अभी हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। देखा आपने ये पाउडर कितना ड्राई है। इसे आप पूरे छः महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसे फ्रीज़ में रखने की आवश्यकता नहीं है, आप बाहर ही रख दीजिए। इसीलिए हमें जब जीरा अजवाइन हमने भुना था तो पूरा ठंडा होने के बाद ही पीसना है। अगर हम गुनगुना रहते पीस लेते हैं तो इसमें नमी रह जाती है, जिसकी वजह से इसे हम ज़्यादा दिनों तक स्टोर नहीं कर पाते हैं। थोड़ी सी सावधानी बरतने से हम इस गैसहर चूर्ण को ज़्यादा दिनों के लिए स्टोर कर सकते हैं। हमारा बहुत ही असरदार गुणकारी गैसहर चूर्ण बनकर तैयार है। चलिए इसे कैसे इस्तेमाल करना है अभी ये जान लीजिए। हमने यहाँ एक गिलास ले लिया है, इसमें एक चम्मच भरकर गैसहर चूर्ण डालेंगे। अभी हमें इसमें एक गिलास गुनगुना पानी डाल देना है। देखिए दोस्तों, जैसे ही हम इसमें पानी डाल रहे हैं इसमें बबल्स आ रहे हैं। आप इसे मिला दीजिए और तुरंत पी लीजिए। आपको गैसेस, खट्टी डकार, पेट में जलन, सीने में जलन, सिर दर्द, अपच, इन सब में तुरंत आराम मिलेगा। दोस्तों, आपको इसे सुबह खाली पेट लेना है और रात में जब आप रात का खाना खा लें तो एक घंटे के बाद आप इसे ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा समस्या है तो आप इसे दिन में दो बार ले सकते हैं और अगर ज़्यादा समस्या नहीं है तो आप इसे एक बार लीजिए। एक बार लेने से भी आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। दोस्तों, ये घर पर बना हुआ गैसहर चूर्ण इतना असरदार है कि अगर आप इसे लेना शुरू करते हैं तो आपको गैसेस से संबंधित कोई भी समस्या नहीं रहेगी, साथ ही पेट दर्द की समस्या भी नहीं होगी और आपको बाहर से कोई भी दवाई नहीं लेनी पड़ेगी। दोस्तों, आप इस गैसहर चूर्ण को ज़रूर बनाइए और आजमाइए। आपको इससे कितना लाभ हुआ है मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए।
अगर आप चाहते हैं कि आपको गैसेस की समस्या ना हो, आपका पाचन तंत्र ठीक रहे, तो आपको क्या करना है, तली भुनी चीज़ों से दूर रहना है, अपने भोजन में पोषण युक्त आहार को शामिल करना है, भरपूर पानी पीना है, इसी के साथ हल्के फुल्के व्यायाम करना है। हो सके तो तेज़ चलने का व्यायाम ज़रूर कीजिए, इससे गैस की समस्या में काफ़ी आराम मिलता है। इन सारी बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप अंदर से मजबूत बनेंगे और आपका पाचन तंत्र भी दुरुस्त रहेगा और आपको गैस की समस्या बिल्कुल नहीं होगी। दोस्तों, अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस असरदार नुस्खे से लाभ हो सके। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।